वन प्लस ने अपना एक और नया स्मार्टफोन वन प्लस का नॉर्ड 4 को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ आईक्यू का पॉपुलर स्मार्टफोन आईक्यू का Z9 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हो कि कम पैसे खर्च करके आईक्यू के Z9 5G को लेना सही रहेगा या फिर ज़्यादा पैसे खर्च करके वन प्लस के नॉर्ड 4 को लेना सही रहेगा, जानने के लिए आज की इस कंपेरिजन वीडियो को आप लोगों को पूरा जरूर देख के जाना चाहिए। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। एक तरफ वन प्लस के नॉर्ड 4 में Qualcomm Snapdragon 7 plus Gen 3 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7200 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को वन प्लस के नॉर्ड 4 में बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। पर मैं आप लोगों को एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, जिस तरह इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में टेन थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस में भी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। क्योंकि एक तरफ वन प्लस के नॉर्ड 4 का जो antutu score निकल के आता है वो इलेवन लैक्स फोर थाउजेंड निकल के आता है, वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G का जो antutu score निकल के आता है वो सेवन लैक्स ट्वेंटी एट थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जीएफएक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो आप लोगों को वन प्लस के निकल के आता है वो सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड निकल के आता है, वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड निकल के आता है। स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करें तो अपने अपने प्राइस में इन दोनों स्मार्टफोन में काफी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। एक तरफ iQOO Z9 5G में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले में एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ वन प्लस के नॉर्ड 4 में सिक्स पॉइंट सेवन फोर इंच की बिग साइज की सुपर फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले में एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का डिस्प्ले का अगर ब्राइटनेस लेवल की बात करी जाए तो उसमें तो काफी बेस्ट हो जाता है। वन प्लस का नॉर्ड 4 2150 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G 1800 nits की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। इन दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो प्राइस में तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, फिर भी इन दोनों स्मार्टफोन में एक्सीलेंट सोनी का सेंसर वाला कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। एक तरफ iQOO Z9 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का सोनी का I M S double eight two का सेंसर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। फोन के बैक कैमरे से 4K video आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ वन प्लस के नॉर्ड 4 के भी बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का लाइट 600 का सेंसर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा camera with LED flash light के साथ कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और फोन के बैक कैमरे से 4K video आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। इन दोनों स्मार्टफोन का अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो प्राइस में टेन थाउजेंड रुपीज़ का एक बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। फिर भी इन दोनों स्मार्टफोन के सेल्फी कैमरे में डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। एक तरफ वन प्लस के नॉर्ड 4 में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन का अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करी जाए तो एक तरफ वन प्लस के नॉर्ड 4 में आप लोगों को मेटल बैक देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G में प्लास्टिक बैक देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो बैटरी और चार्जिंग स्पीड के मामले में तो बेटर हो जाता है वन प्लस का नॉर्ड 4। 5500 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 100 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ iQOO Z9 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 44 वाट के फ्लैश चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है, वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर इन दोनों स्मार्टफोन के कैमरे में तो इतना ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। अपने अपने प्राइस में प्रोसेसर भी इन दोनों स्मार्टफोन में काफी बेस्ट देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस में परफेक्ट पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर वाला ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आप लोगों को iQOO के Z9 5G की तरफ जाना चाहिए। पर अगर आप लोग उससे भी ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर वाला ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो वन प्लस का नॉर्ड 4 अपने प्राइस में भी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है।